सवाल नंबर पंद्रह, ताश के पांच पत्तों का यानी दहला, ये इसको दहला बोलते हैं, गुलाम, बेगम, बादशाह और इक्का को पलट करके अच्छी तरह से फेंटा जाता है, फिर इनमें से एक पत्ता निकाला जाता है। तो प्रायिकता ज्ञात करनी है तो इसकी क्या प्रायिकता है कि वह पत्ता बेगम हो। तो मान लो ये हमारे पास पांच पत्ते हैं, पांच पत्ते हैं, यहाँ पर हम लिखते हैं सबसे पहले, तो क्या लिखेंगे, नंबर एक, कौन सा क्वेश्चन है हमारा, पंद्रहवां क्वेश्चन है। लिखते हैं घटना ए। घटना ए में बोलता है कि एक बेगम हो, हमने माना है कि बेगम हो, इसको घटना ए माना है, इसलिए लिखेंगे पी ए बराबर घटना ए के अनुकूल परिणाम बट्टे में कुल परिणाम। घटना एक है तो कितनी बेगम है इसमें दिखाई दे रही है, इसको बेगम बोलते हैं, गुलाम, बादशाह, इक्का, दैला। कितनी बेगम है, एक बेगम है, एक बेगम है तो एक, कुल कितने पत्ते हैं, पाँच हैं, तो एक बट्टे पाँच, ये हमारा हो गया ये। अब दूसरा ध्यान रखना है, क्या बोलता है, दूसरे में बोलता है यदि बेगम निकाल दी जाती है, ये मैंने बेगम निकाल दी, ओके, अब तो उसे अलग रख दिया जाता है, एक अन्य पत्ता निकाला जाता है, इसकी क्या प्रायिकता है कि वो निकाला गया पत्ता, अब यहाँ इसमें भी एक, इसमें लिखते हैं घटना, इसको बी मान लेते हैं समझने के लिए, ओके। घटना बी क्या लिखा है, एक इक्का हो, हो, तो यहाँ लिखते हैं पी ए पी बी बराबर लिखते हैं घटना बी के अनुकूल परिणाम बट्टे में कुल परिणाम। तो इक्का कितना है यहाँ पर, एक, एक इक्का है, कितने टोटल पत्ते हैं, चार, तो एक बट्टे चार हो गया। अब हम यहाँ पर बी निकालते हैं, घटना इसको नाम ले लेते हैं सी, तो घटना सी लिखते हैं और क्या लिख देते हैं यहाँ पर हम, क्या बोलता है, एक बेगम हो, एक बेगम हो, तो यहाँ लिखते हैं पी सी बराबर घटना सी के परिणाम बट्टे में कुल परिणाम।
तो यहाँ पर ध्यान से देखना है, क्या इधर बेगम दिखाई दे रही है? नहीं है, बेगम तो बाहर निकाल दी, तो बेगम नहीं है तो इस घटना सी के परिणाम कितने हैं? जीरो। और हमारे पास जो कितने पत्ते हैं कुल, तो चार पत्ते हैं, तो बट्टे में चार इसका आंसर आएगा जीरो। इस तरह से सवाल आपका पूरा होता है। अगर आपको हमारा वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें और चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करें। जय हिंद, जय भारत।